जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि टैंग शंग और बीबी तोंग की फाइट हो रही है और जीवू और बियर मास्टर जो कि एक ग्रैंड Soul Land मास्टर हैं, उनकी फाइट हो रही है। जीवू अपनी सेवन सोल स्किल का यूज़ करती है और अपनी मार्शल सोल फॉर्म ले लेती है और अब बियर पर हमला करती है। लेकिन बियर क्योंकि काफ़ी ताकतवर है, इसलिए ऐसा लगता है मानो जीवू का अटैक कुछ ज़्यादा काम नहीं आया। लेकिन बियर अब अपनी असली इंसानी रूप में आ जाता है और जीवू पर जोरदार हमला करता है। लेकिन जीवू सही समय पर गोल्डन इनविजिबल शील्ड को एक्टिवेट कर देती है और फिर उस पर वो काउंटर अटैक करती है। लेकिन उसके इस अटैक से इतने ताकतवर ग्रैंड Soul Land मास्टर को कुछ नहीं होता और उसके लिए ये अटैक ऐसा था, मानो कोई छोटी बच्ची उसे पंच मार रही हो। इसलिए जीवू को पीछे हटना ही पड़ता है और वो उससे बचकर भागने लगती है और फिर मौका मिलने पर वो फ्लेक्सिबल बोल स्किन का यूज़ करके उसके बॉडी पार्ट्स को तोड़ने की कोशिश करती है, लेकिन बेयर मास्टर उसे दूर फेंक देता है। हालाँकि जीवू टेलीपोर्ट होकर बच जाती है और वहाँ से दूर भागने लगती है। भागते भागते वो वहाँ खड़े मार्शल सोल हॉल के सोल्जर्स पर अपनी सेकंड सोल स्किल, जिसका नाम मेस्मराइज है, उसका यूज़ करती है, जिससे सब मोहित होकर बियर मास्टर के ऊपर चढ़ने लगते हैं और उसको पकड़ने लगते हैं। इतने सारे सैनिक को अपने पास आता दे बियर मास्टर सैनिकों को दूर हटाने लगता है और जब बहुत सारे सैनिक एक साथ आ जाते हैं तो वो फ्लेमिंग मीटियोराइट्स का यूज़ करके सैनिकों को साफ़ कर देता है और फिर जीवू पर भी वो हमला कर देता है। जीवू टेलीपोर्टेशन का इस्तेमाल करके बचने की कोशिश करती है। वहीं दूसरी तरफ़ ग्रैंड मास्टर के पास खड़ा मार्शल कहता है कि भले ही Shrek devils martial soul hall के ताकतवर सोल मास्टर से निपट रहे हैं, लेकिन फिर भी एनिमी की हार सुनिश्चित नहीं हो पा रही है। एनिमी हमारी सेना में घुसने ही वाला है। और फिर ग्रैंड मास्टर कहते हैं कि इसी बात का तो इंतज़ार था कि कब एनिमी हमारे सेना में घुसे। मार्शल सोच में पड़ जाता है और फिर तभी ग्रैंड मास्टर आदेश दे देता है, जिससे एक सैनिक सिग्नल छोड़ता है और निंग रोंग रोंग की फैमिली को पता चल जाता है कि अब उनकी बारी है। मास्टर स्वॉट, जो कि निंग रोंग रोंग के ग्रैंडफादर हैं, वो तुरंत तलवार पर बैठकर युद्ध के लिए निकल जाते हैं और मास्टर बो कीबाओ एम्बर को निकालते हैं और उनकी पार को बूस्ट करते हैं। अंकल स्वॉट अपनी बड़ी सी स्पिरिट स्वॉट तैयार करते हैं और सीधे उनकी सेना के बीचों बीच जाकर अपनी एक ही बड़ी सी तलवार को उनके ऊपर गिरा देते हैं। ये देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं और मास्टर भी कहते हैं कि ये कितना लाजवाब सिंगल अटैक था। इस अटैक ने कम से कम एक हज़ार स्टीन बॉक और पार्टनर ट्राइब के सोल मास्टर को मार गिराया है। और फिर तभी ग्रैंड मास्टर दूसरा इशारा करते हैं और टैंक लैंड के काफ़ी सारे डिसाइपल सीक्रेट वेपन के साथ आते हैं और वो एक साथ एनिमी पर छोड़ देते हैं, जिससे काफ़ी बड़ी संख्या में मार्शल सोल हॉल के सेना मरने लगती है। ये सब ग्रैंड मास्टर की अच्छी युद्ध नीति का प्रमाण था कि अब ध्यान दो एम्पायर के पास अपर हैंड आ चुका है। मार्शल सोल हॉल की जब सेना मरने लगती है तो सेनापति मदद के लिए और आदमियों को बुलाने का डिसाइड करता है और सायरन बजा देता है।
बीबी तोंग ये देखकर गुस्से में आ जाती है और कहती है कि ये सब स्वॉर्ड सेक्ट का जेनसन कर रहा है। उसने मेरी सेना को काफ़ी बड़ा नुकसान पहुँचा दिया है। वो फिर गुस्से में spider king of death six soul skill जिसका नाम ब्लड सकिंग स्पाइडर ब्रिस्टल्स है, उसका यूज़ करती है और तांग शैंग के ऊपर कई सारे डंक छोड़ देती है। तांग शैंग तुरंत titan left arm soul bone skill का यूज़ करता है और वहाँ की ग्रेविटी बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है, जिससे डंक नीचे गिरने लगते हैं। लेकिन फिर भी अभी ग्रेविटी का प्रेशर इतना नहीं था और डंक तांग शैंग के पास भी आ जाते हैं, लेकिन निंग रोंग रोंग अपना सपोर्ट तांग शैंग पर बढ़ा देती है, जिससे उसकी पार और बढ़ जाती है और बीबी तोंग का हर एक डंक नीचे गिर जाता है। तांग शैंग फिर तुरंत टाइटन यूनिवर्सल बॉम्ब का यूज़ करता है और उसकी एनर्जी सीधे बीबी तोंग की तरफ़ छोड़ने लगता है। बीबी तोंग भी सोल डेवोरिंग स्पाइडर फॉर्म का यूज़ करती है और उस पर भी अपना अटैक करती है और अब उन दोनों का अटैक आपस में टकराने लगता है और एक दूसरे को पीछे धकेलने लगता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ़ हम एक Soul Land मास्टर को देखते हैं जो इतनी तेज स्पीड में ध्यान दो एम्पायर की सेना के अंदर घुसा जा रहा है और बीबी तोंग भी अब कहती है कि तुम्हारे अंदर मेरे से लड़ने की स्ट्रेंथ उस जियो बाई एम्बर पगोड़ा क्रिएट करने वाली लड़की की वजह से आ रही है। लेकिन क्या हो अगर मैं तुमसे उसका ही सपोर्ट छीन लूँ? तांग शैंग समझ जाता है कि अब बीबी तोंग का अगला निशाना ज़रूर निंग रोंग रोंग होने वाली है। तांग शैंग तुरंत निंग रोंग रोंग को सावधान करने की कोशिश करता है, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा दूर खड़ी है। अब सैनिकों के बीच बचते बचते वो स्पीड से आता हुआ Soul Land मास्टर तुरंत निंग रोंग रोंग के पास पहुँच जाता है और उस पर हमला कर देता है। ये देखकर सभी टेंशन में आ जाते हैं, लेकिन वो खुद दूर जाकर गिरता है। वो समझ नहीं पाता कि आखिर ये कैसे हुआ। निंग रोंग रोंग के पापा ने पहली बार उसकी एट सोल स्किल देखी है। इस स्किल का नाम जियोबाओ गॉड लाइट है और इसके अंदर एक डिफ़ॉल्ट डिफेंसिव सिस्टम है, जो तब एक्टिवेट हो जाता है जब जान पर खतरा हो। लेकिन जब डिफेंस यूज़ हो रहा हो, तब निंग रोंग रोंग किसी को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर सकती है और उसका डिफेंस भी ज़्यादा देर तक नहीं टिकने वाला है। इसलिए निंग रोंग रोंग को बचाने जाना ही होगा। निंग रोंग रोंग पर जो हमला कर रहा है, वो ग्रैंड हॉन्टेड लियोपार्ड मास्टर है और इसको कीबाओ ट्राइब के सेनापति ने काफ़ी बार लड़ चुका है। इसकी martial soul black striped haunted leopard की है। उसके पास ना सिर्फ़ अटैक एजिलिटी है और स्ट्रॉन्ग पावर है, बल्कि उसके अटैक भी काफ़ी स्ट्रेंज और खतरनाक है, जिस वजह से उसको हरा पाना नामुमकिन हो जाता है। वहीं लियोपार्ड मास्टर समझ जाता है कि इसके पास लाइफ सेविंग ट्रिक है, जिससे ये बच रही है और मुझे और ज़्यादा ताकत लगाकर इसके इस डिफेंस को तोड़ना होगा। अब वो उस पर कंटिन्यूस अटैक करके उसके डिफेंस को तोड़ने लगता है और निंग रोंग रोंग का डिफेंस अब कमज़ोर पड़ने लगता है। वहीं दूसरी तरफ़ अब निंग रोंग रोंग का सपोर्ट जाने से उसके श्रेक डेविल्स फिर से कमज़ोर पड़ने लगते हैं और अब मार्शल सोल हॉल को फिर से अपर हैंड मिल जाता है। उसके सभी दोस्त जिन ओपोनेंट से लड़ रहे थे, वो ओपोनेंट इन पर अब भारी पड़ने लगते हैं और तांग शांग भी घायल होने लगता है।
वहीं अब निंग रोंग रोंग का डिफेंस पूरी तरह से टूट जाता है और वो नीचे गिर जाती है। ये देखकर ऑस्कर चिल्लाता हुआ निंग रोंग रोंग की तरफ़ आने लगता है और लियोपार्ड मास्टर उसे मारने ही वाला होता है कि तभी वहाँ uncle sword my react sword returning tribe का यूज़ करके लियोपार्ड मास्टर को नीचे गिरा देते हैं। ये देखकर बीबी तोंग फिर से चिढ़ जाती है। जेंसन कहता है कि मैंने आधे से ज़्यादा सोल मास्टर्स को यहाँ मार दिया है तो तुम अकेले लड़ने की गलती तो शायद नहीं करोगे। मैं तुम्हें समय देता हूँ। जाओ, बुला लो अपनी बाकी सेना को। लियोपार्ड मास्टर कहता है कि बीबी तोंग ने मुझे इस लड़की को मारने को कहा है और अब मैं बिना अपना मिशन पूरा किए वापस नहीं जाऊँगा। और अब उन दोनों में फाइट शुरू हो जाती है। लियोपार्ड अपनी स्पीड दिखाता हुआ चेनजिन के पास आता है और उस पर अपना हमला करता है, लेकिन चेनजिन आसानी से उसके हमले से बच जाता है और उस पर काउंटर अटैक करता है। लियोपार्ड फिफ्थ सोल स्किल, जिसका नाम डिसेटफुल हिडन शैडोज है, उसका यूज़ करता है और उसे मारने की कोशिश करता है, लेकिन चेनजिन को अब भी कुछ नहीं होता। चेनजिन ने सिक्स शेक डेविल्स को अकेले संभाल लिया था और तैंग शैंग से भी वो नहीं हारा था। तो ये सब ग्रैंड Soul Land मास्टर भला चेनसन का क्या बिगाड़ पाएँगे? अब निंग डोंग डोंग खुद को संभालती है और फिर से अपने दोस्तों को सपोर्ट करने लग जाती है। ग्रैंड मास्टर काफ़ी खुश हो जाते हैं और अब ये लोग जियालिंग पास को ब्रेक थ्रू करने ही वाले होते हैं। लेकिन ग्रैंड मास्टर को डर है कि अगर मार्शल सोल हॉल की बैकअप आर्मी युद्ध भूमि तक पहुँच गई तो वो हमारे लिए बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी कर देंगे। इसलिए हमें सबसे पहले उनका कम्युनिकेशन चैनल तोड़ना होगा। अब मार्शल ग्रैंड मास्टर की बात को मानते हुए तुरंत अपने सैनिकों को आदेश देता है कि सिटी पर अटैक करने वाली टीम को प्रिपेयर किया जाए। और फिर काफ़ी बड़े बड़े वानर एक पूरी सेना की टोली के साथ आगे बढ़ते हैं और मार्शल सोल हॉल की सिटीज़ पर अटैक करने की प्रोसेस स्टार्ट कर देते हैं और फिर यही एपिसोड खत्म हो जाता है।